Akanksha ने फैंस से की है रिक्वेस्ट कि मुझे और Mahira को आपस में मत भिड़ाइए। क्यों कहा है Akanksha ने ऐसा और क्या क्या कहा है मैं आपको बताऊंगी, लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। तो Akanksha Puri और mahirasharma paraschhabra, ये जो चर्चा में बने हुए हैं ये तीनों ही, उसके बाद जो है अब Akanksha सामने आई है। उन्होंने एक बात बहुत अच्छे से क्लियर की है कि मेरे मन में Mahira के लिए किसी भी तरह की कोई हार्श फीलिंग नहीं है। फैंस जो एडिट करके वीडियो भेजते हैं और जो लड़ाई कराने का काम करते हैं, प्लीज़ ऐसा मत कीजिए। हम सभी फैंस को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। मुझे Mahira बहुत पसंद है, वो सेंसिबल है, बहुत ही प्रिटी है, मैंने उनका काम देखा है, वो बहुत ही अच्छा काम करती आई हैं और जो है वो बहुत अच्छा काम आगे भी करेंगी। तो दरअसल Akanksha कल टेली मसाला के साथ लाइव थी और वहां पर जो है जब उनसे पूछा गया, एक फैन ने Mahira के बारे में सवाल किया, तब वो बोली कि मैं बताती हूँ क्योंकि फैंस बहुत ज़्यादा सवाल पूछ रहे हैं। वो बोली कि फैंस हमें आपस में मत भिड़ाइए, मुझे Mahira शर्मा, हम दोनों एक दूसरे के लिए कोई हार्श फीलिंग नहीं रखते हैं। मैं बतौर उन्हें एक्टर जानती हूँ, उन्होंने इतना काम किया है, उनकी प्रोफाइल देखी है मैंने, वो बहुत अच्छा काम करती रही हैं। बिग बॉस के दौरान मेरी उनकी मम्मी के साथ भी बहुत अच्छी बॉन्डिंग हो गई थी, मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ। यहाँ तक कि जो है उसके बाद वो बोलती हैं कि हमारे बीच में अननेसेसरी फाइट कराने की कोशिश की जा रही है, जो फैंस को ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं मानती हूँ फैंस हमें प्यार करते हैं, लेकिन जो एडिट करके क्रॉप करके कई बार क्लिप्स भेजी जाती हैं उसकी वजह से जो है चीजें बिगड़ जाती हैं। उसके बाद वो बोलती हैं कि मैं क्लैरिफाई करना चाहती थी कि अगर 5-6 रिलेशन की मैंने वो लाइव में बात बोली थी, क्योंकि सारा मुद्दा वहीं से ही शुरू हुआ था, तो उनका ये कहना है कि मैंने क्लियरली ये बात Mahira के लिए नहीं बोली, वो बात मैंने अपने एक्स के लिए बोली थी, यानी कि पारस छाबड़ा के लिए बोली थी। और लोग जो इस बात का दावा कर रहे हैं कि मैंने बोला कि I have not seen Mahira, तो सीन Mahira का मेरा मतलब सिर्फ यही था कि मैं पर्सनली Mahira से नहीं मिली। उन्होंने इंडस्ट्री में इतना काम किया है तो ज़रूर मैंने उनका काम देखा ही हुआ है, लेकिन सीन का मतलब मेरा ये था कि मैं उनसे पर्सनली नहीं मिली हूँ। तो इन सारी बातों पर अब Akanksha ने किया है खुलासा और उनका यही कहना है कि उन्होंने कोई भी चीज़ ऐसी नहीं बोली है जिससे Mahira के फैंस या माहिरा के फैंस नाराज हो जाए। तो इन सारी चीज़ों पे अब Akanksha ने दिया है क्लैरिफिकेशन। उन्होंने ये भी कहा है कि मेरे और Mahira के बीच में किसी भी तरह की कोई हार्श फीलिंग नहीं है। तो आपको क्या लगता है कि जो ये बात उन्होंने बोली है उसके बाद मुझे लगता है कि अब माहिरा के फैंस जो कि नाराज हुए थे उनको भी ये बात समझ में आएगी और Akanksha के फैंस को भी ये बात समझ में आएगी कि फैंस जो है, कल रश्मि देसाई ने भी ये बात बोली, सिद्धार्थ और शहनाज भी ये बात हमेशा बोलते रहते हैं कि फैंस को आपस में लड़ने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको क्या लगता है कमेंट कीजिएगा, लेकिन कमेंट से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और डिस्क्रिप्शन में <coughs> मैं सोशल मीडिया के हैंडल्स डाल रही हूँ, Twitter का, Insta का, फेसबुक, TikTok, तो प्लीज़ आप चाहिए तो हमें वहाँ पर भी फॉलो कीजिए क्योंकि बहुत सारे इंडस्ट्री के अपडेट्स मैं उन हैंडल्स पर भी डालती रहती हूँ। और आज 9 बजे रात को मैं मयंक के साथ अपने इंस्टाग्राम से लाइव जाऊंगी। अगर आपके कोई सवाल हो तो प्लीज़ हमें ज्वाइन ज़रूर कीजिएगा।